हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को कक्षा दस के अर्धवार्षिक का samajik vigyan ka paper हल कराने वाले हैं। तो इस पेपर को आप संपूर्ण देखें, ठीक है। देखिए यहाँ पे पूर्णांक क्या है, आपका अर्धवार्षिक जो परीक्षा होगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है, ठीक। यहाँ पे कुछ प्रमुख निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को देख लीजिए आप। प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट रहेगा आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए मिलता है। यह प्रश्न पत्र जो होता है दो खंड, खंड क और खंड ख में विभाजित होगा। खंड क में बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न आपको दिया जाएगा। खंड ख रहेगा, इसमें पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड क। इसमें पहले आपको बहुविकल्पी प्रश्न बताते हैं, फिर मानचित्र वाले सवाल और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कैसे पूछा जाएगा, सभी सवालों को बताने वाले हैं। यहाँ पे देखिए आपका पहला प्रश्न है कि यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था, ठीक है। अब ऑप्शन को पढ़ के ध्यान से लगाइएगा ऑप्शन कि गैरिबाल्डी है, बिस्मार्क, कावूर या मेजनी है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा जो यंग इटली सोसाइटी है इसके संस्थापक मेजनी साहब थे, तो इसका सही जवाब घ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, नेपोलियन का संबंध किस देश से था, ठीक है। तो इसे याद रखिएगा जरूर, ये बहुत प्रश्न आता है कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था। ऑप्शन है जर्मनी से था, इटली, फ्रांस या इंग्लैंड। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि नेपोलियन का जो संबंध था फ्रांस देश से था, तो इस प्रश्न का सही जवाब ग होगा। अगला प्रश्न देखिए, सभी प्रश्नों को एकदम एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, करो या मरो का नारा किसका था, यानी करो या मरो का नारा किस, किसने दिया था। तो यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था, या चंद्रशेखर आज़ाद, या भगत सिंह, या महात्मा गांधी। तो करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न, आप ध्यान दीजिएगा। चौथा नंबर का प्रश्न है आपका कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया, ठीक है। उन्नीस सौ बीस ईस्वी, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ तीस या उन्नीस सौ पैंतीस। तो आप सभी को याद होगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में चलाया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि उन्नीस सौ तीस ईस्वी में महात्मा गांधी जी के द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया था। अगला प्रश्न पर ध्यान दीजिएगा कि उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था, ठीक है। कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पादन, अत्यधिक निवेश, बैंकों का निजीकरण या उद्योगों की संख्या में वृद्धि, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी का जो मुख्य कारण था कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पादन था। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रांतीय प्रशासन का संचालक कौन होता है? ऑप्शन है प्रधानमंत्री होता है, मुख्यमंत्री होता है, राज्यपाल होता है या जिला अधिकारी होता है। देखिए यहाँ प्रांतीय मतलब होता है, यहाँ प्रांतीय शासन का संचालक कौन होता है? तो एक जिला अधिकारी होता है। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे याद रखिएगा आप जरूर। अगला प्रश्न ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार नहीं है। ठीक है, जैसे काली, देखिए आप काली मिट्टी जानते हैं, पीली मिट्टी भी होता है, लेटराइट मिट्टी भी होता है, लेकिन सीमेंट कोई मिट्टी नहीं होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे पूछा है कि निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार नहीं है, तो कौन सा नहीं है? सीमेंट जो है एक मिट्टी का प्रकार नहीं है। अगला प्रश्न ध्यान दीजिए, कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त मानी जाती है? काली मिट्टी, लाल, पीली या जलोढ़। तो देखिए यहाँ पे कपास की खेती के लिए सबसे जो उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है वो काली मिट्टी होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि कपास की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होता है। अगला प्रश्न देखिए, सलाल बांध किस नदी पर बना है? ठीक है, महानदी पर, चिनाब पर, सतलुज या कृष्णा। तो इसे जरूर याद रखिएगा, आपके पेपर में यह बहुत पूछता है कि सलाल बांध किस नदी पर बना है। तो ये बना है आपका महानदी पर। सॉरी दोस्तों, महानदी पर सलाल बांध नहीं बना, ये किस पे बना है? चिनाब नदी पर बना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, चिनाब नदी। तो सलाल बांध किस पे बना है? तो चिनाब नदी याद रखिएगा। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ नवासी। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि प्रोजेक्ट टाइगर है आपका ना, तो प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, सभी प्रश्नों को एकदम याद कर लीजिए। ठीक है, निम्नलिखित में से किसे औसत आय भी कहते हैं? किसे औसत आय कहते हैं? यानी कुल आय को कहते हैं, राष्ट्रीय आय को या प्रति व्यक्ति आय को या ये सभी को। यहाँ पे देखिए पूछा क्या है आपसे, औसत आय पूछा गया है। तो औसत आय जो होता है, प्रति व्यक्ति जो आय होता है उसे ही क्या कहते हैं? औसत प्रति व्यक्ति जो आय होता है उसे ही औसत आय कहते हैं। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर का कि कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक रोजगार देता है? प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय, तृतीय या इनमें से कोई नहीं। देखिए आपके यहाँ पूछा कि कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक रोजगार देता है, तो सबसे अधिक जो रोजगार देता है प्राथमिक क्षेत्र देता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप यहाँ पे याद रखिएगा कि कृषि जो होता है प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ये भी आप याद रखिएगा। ठीक है, आपको पता है कि भारत में जितने लोग हैं सबसे ज़्यादा कृषि कार्य करते हैं, इसलिए रोजगार कौन दे रहा है सबसे ज़्यादा? कृषि। यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? प्राथमिक क्षेत्र इसके अंतर्गत आ जाएगा।
तेरह नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी संघ सूची का विषय है? ठीक है, यानी संघ सूची मतलब केंद्र का आपको बताना है कि केंद्र के अंतर्गत कौन आता है, जैसे व्यापार, कृषि, रक्षा, शिक्षा। देखिए यहाँ पर संघ सूची पाया जाता है तो संघ सूची के अंतर्गत जो रक्षा है संघ सूची के अंतर्गत आता है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा कहलाता है। तो सत्ता का बंटवारा आपका क्या कहलाता है इसके बारे में आपको बताना है। जैसे देखिए ऑप्शन क्या है आपका, सामुदायिक सरकार कहलाता है, गठबंधन सरकार कहलाता है, या संघीय सरकार कहलाता है, या एकात्मक सरकार कहलाता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको क्या बताना है कि विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा आपको बताना है कि सत्ता का बंटवारा आपका क्या है। देखिए जो सामुदायिक सरकार होता है वह सत्ता का बंटवारा कहलाता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में संघात्मक शासन कहाँ नहीं है? आपको बताना है कि संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं पाया जाता है। ऑप्शन है भारत, श्रीलंका, बेल्जियम या संयुक्त राज्य अमेरिका। तो संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं पाया जाता? तो आप सभी को पता है कि भारत जो एक ऐसा देश है जहाँ पे संघात्मक शासन नहीं पाया जाता है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? असम में है, उड़ीसा में, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश। तो देखिए सुंदरवन जो राष्ट्रीय पार्क है आपका पश्चिम बंगाल में पाया जाता है, इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पश्चिम बंगाल में सुंदर रा-, सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क पाया जाता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकसित देश है? आपको विकसित देश के बारे में बताना है कि कौन सा विकसित है, जैसे ब्राजील हुआ, भारत, फ्रांस, बांग्लादेश। देखिए जो विकसित देश मतलब होता है कि जहाँ पे विकासशील सबसे ज़्यादा हुआ है, तो फ्रांस एक ऐसा देश है जो विकसित देश के अंतर्गत आता है, जबकि ब्राज़ील हुआ, भारत हुआ और बांग्लादेश जो हुआ आपका एक विकासशील के अंतर्गत आता है। ठीक है, ये विकसित देश के अंतर्गत आपका फ्रांस हुआ, अमेरिका हुआ, ऐसे देश जो होते हैं विकसित देश के अंतर्गत आते हैं। देखिए अगला, औपचारिक ऋण सबसे अधिक किस वर्ग के लोगों को मिलता है ना? तो औपचारिक ऋण, यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या है औपचारिक ऋण। तो औपचारिक ऋण किसको ज़्यादा मिलता है? तो ये अमीर जो परिवार होते हैं उनको औपचारिक ऋण मिलता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि औपचारिक ऋण सबसे अधिक जो होते हैं अमीर परिवार के वर्ग के लोगों को दिया जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसको कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहते हैं? ठीक है, तो कृषि अभी आपको बताएँ कृषि क्षेत्र किसके अंतर्गत आता है? प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? प्रारंभिक क्षेत्र। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एक मार्क किन वस्तुओं के लिए प्रमाणित है, यानी किन वस्तुओं के लिए एक मार्क दिया जाता है? उपभोग वस्तु जो होता है उसके लिए, इलेक्ट्रॉनिक वस्तु होता है उसके लिए, सेवा वस्तु या खाद्य पदार्थ के लिए। तो एक मार्क जो होता है, यहाँ पर ध्यान दीजिए कि एक मार्क जो होता है खाद्य पदार्थों के लिए प्रमाणित एक प्रकार का चिन्ह है। इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब सभी अगले प्रश्नों को देख लीजिए आप। यहाँ से प्रारंभ होता है खंड ख, वर्णनात्मक प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। आपके हाफ ईयरली एग्जाम के साथ साथ बोर्ड एग्जाम में ये सभी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए अगला क्या है, अब यहाँ से जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे सभी चार चार नंबर का होने वाला है। यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति का क्या योगदान है, इस प्रश्न को साथ में तैयार कीजिए। साथ में देखिए अगला प्रश्न क्या है, खिलाफत आंदोलन क्यों शुरू हुआ, ठीक है। अगला प्रश्न, स्थानीय सरकारों के महत्व का वर्णन कीजिए। जितने प्रश्न आपको बताया जा रहा है सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजकों विभाजनों का रूप ले लेता है। देखिए जहाँ पे अथवा लिखा है तो आपको दो प्रश्न दिया है, दो प्रश्नों में से केवल एक ही प्रश्न आपको करना रहता है, सभी प्रश्न आपको नहीं करना रहता है। जहाँ पे अथवा शब्द लिखा है दो प्रश्न में से एक ही प्रश्न आपको करना है। अगला देखिए, भारत में भूमि उपयोग के प्रमुख प्रारूपों की विवेचना कीजिए, इन सभी प्रश्नों को तैयार कीजिए। साथ में संसाधन नियोजन की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इस हेतु कोई तीन उपाय आपको बताना रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए किस प्रकार से आपसे पूछा जाएगा, कोपरा पर संक्षिप्त आपको टिप्पणी लिखना है कि कोपरा क्या होता है, इसके बारे में आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है आपको। अथवा हम देखिए दिया है कि वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, ठीक है, अपने शब्दों के स्पष्ट करें, अपने शब्दों में क्या करना है, वैश्वीकरण के बारे में आपको बताना है। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है दीर्घ उत्तरी प्रश्न, ठीक है। अब दीर्घ उत्तरी जो प्रश्न रहते हैं आपके छः नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए क्या है कि महामंदी का क्या आशय है, इसके मुख्य दो कारण आपको बताना है, इसके दो प्रभाव लिखना रहता है, ठीक है। तो महामंदी वाले जो प्रश्न होते हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। अथवा में देखिए दिया है कि प्रथम विश्व युद्ध के विश्व पर पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन आपको करना है। साथ में आपको प्रश्न तैयार करना है छठवां नंबर का, ये भी सभी छः छः नंबर का है, अथवा में दिया है तो एक ही प्रश्न आपको करना रहेगा, ठीक है। संघवाद क्या है, भारत की संघात्मक शासन व्यवस्था के प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है। अथवा में दिया है कि नारीवाद का क्या अभिप्राय है, भारत की विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति पर प्रकाश डालना है। इसके साथ में देखिए अगला प्रश्न आप देख लीजिए, इन सभी प्रश्नों का आप एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए अगला है कि मृदा अपरदन का क्या अभिप्राय है, इस समस्या के समाधानों हेतु कोई चार उपाय आपको बताना रहता है। मृदा वाला तो एकदम चैप्टर एकदम तैयार कर लीजिए खूब बढ़िया से। अथवा हम देखिए भारत में विभिन्न समुदायों ने किस प्रकार वनों और वन्य जीव संरक्षण और रक्षण का योगदान किया है, छह नंबर का रहता है। इसके साथ में देखिए विकसित देशों की किन्हीं तीन प्रमुख विशेषताओं का विवेचना करना है आपको, और या अथवा में कि संगठित और असंगठित क्षेत्रों की रोजगार परिस्थितियों की तुलना कीजिए। ठीक, ये छः छः नंबर का जितना प्रश्न आपको बताएं सब छः नंबर का आपके आने वाले हैं। और ये जो जितने भी सवाल आपको बताएं ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट सभी सवाल हैं। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है मानचित्र के सवाल। अब मानचित्र के सवाल आपको बताएंगे, इन मानचित्रों को सवालों का आप देखिए। यहाँ से देखिए आपका अ है कि वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन 1920 में पूछा है कि कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका कलकत्ता में। इसे याद रखिएगा कि कलकत्ता में उन्नीस सौ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। साथ में देखिए वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था। तो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था चंपारण में। कहाँ पे? चंपारण। और आपको पता होना चाहिए कि चंपारण है कहाँ पे, तो चंपारण पड़ता है आपका बिहार में। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए कि वह स्थान जहाँ चौरी चौरा कांड हुआ था, तो ये चौरी चौरा कांड कहाँ पे हुआ था, तो गोरखपुर में हुआ था। कहाँ पे? गोरखपुर। और आपको पता होना चाहिए कि गोरखपुर कहाँ पे पड़ता है, तो आपका यूपी में पड़ता है। ठीक है, यूपी में क्या पड़ता है? गोरखपुर पड़ता है। वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ये हुआ था आपका अमृतसर में। कहाँ पे? इसे लिख देते अमृतसर सर। ठीक है, इन प्रश्नों को एकदम लिख के एकदम याद कर लीजिए। ठीक है, अमृतसर कहाँ पे पड़ता है, तो आपका पंजाब में पड़ता है। कहाँ पे? पंजाब में। इसके अलावा अगला प्रश्न देख लीजिए कि वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। देखिए इसके पिछला जो क्वेश्चन था सितंबर 1920 पूछा था, तो सितंबर 1920 पूछेगा तो कहाँ पे बताएंगे आप? कोलकाता, अरे कलकत्ता में बताइएगा। लेकिन यहाँ पे दिसंबर जब 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन पूछेगा तो ये हुआ था आपका नागपुर। कहाँ पे? नागपुर, नागपुर। ठीक है, इसको मानचित्र पे आप जरूर भर के प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगला देखिए, भाखड़ा नांगल बांध को चिन्ह द्वारा आपको दिखाना रहता है कि भाखड़ा नांगल बांध को आपको मानचित्र पे दिखाना है, आप दिखा दीजिएगा। साथ में भारत में गेहूं के सबसे बड़े उत्पादक राज्य को चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो आपको सब पता है कि पंजाब है और उत्तर प्रदेश है। कौन है? यूपी है। तो दोनों में से किसी एक को मानचित्र पे आप दिखा दीजिएगा। अगला देखिए, भारत में चावल के सबसे बड़े उत्पादक राज्य को चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो भारत में सबसे बड़ा उत्पादक चावल का क्या है, तो पश्चिम बंगाल है। पश्चिम बंगाल दिखा दीजिएगा। ठीक है, पश्चिम बंगाल में चावल का उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा होता है। अगला देखिए, भारत के सबसे अधिक चाय उत्पादन जो राज्य है उसको चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो आप सभी को पता है कि चाय सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, असम में होता है। तो ये असम इस प्रश्न को लिख के याद कर लीजिएगा।
लाल मिट्टी का क्षेत्र चिन्ह द्वारा दिखाना है तो लाल मिट्टी आपको पता होना चाहिए कि मध्य एमपी जो होता है उसमें लाल मिट्टी की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। ये पूरा अर्धवार्षिक का सामाजिक विज्ञान का पेपर था। इस पेपर को एकदम एकदम तैयार कर लीजिए, जितने भी प्रश्न बताए हैं सभी प्रश्नों को तैयार कीजिए। इसी तरह आपको हिंदी का जो पेपर है अर्धवार्षिक अपलोड कर दिए हैं, उस पेपर को भी आप देख लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे आपको। इसी तरह अर्धवार्षिक का जो वायरल पेपर है, गणित का हो गया, विज्ञान का हो गया, साथ में चित्रकला हो गया, और जितने भी पेपर अर्धवार्षिक के हैं सभी पेपरों को आपको इसी तरह पढ़ा दिया जाएगा। आप उस पेपर को तैयार करके एग्ज़ाम देने चले जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।